वसंत पंचमी पर पीले रंग का क्या महत्व है? पीला रंग है समरिध्धी का सूचक वसंत पंचमी के दिन जादतर लोग पीले रंग के वस्त्र धारन करते हैं वसंत पंचमी के दिन पीले रंग को धारन करने के पीछे क्या मानिता है हम आपको बताते हैं पीला रंग इस बात का प्रतीक है कि फसलें पकने वाली है इसके अलावा पीला रंग समरिधी का सूचक भी कहा गया है इस पर्व के साथ शुरू हुने वाली वसंत्रितु के दौरान फूलों पर बहार आ जाती है खेतों में सरसों सोने की तरहा चमकने लगता है जौ और गेहूं की बलियां खिल उठती है और इधर उधर रंग बिरंगी तितलियां उढ़ने लगती है और इस दिन पीले रंग की पतंगों को उढ़ते देखा जा सकता है इस दिन उत्तर भारत के कई भागों में पीले रंग के पकवान बनाय जाते है हर और पीला रंग दिखाई पड़ता है ऐसा लगता है जैसे प्रकृती ने पीले रंग की चादर ओढ़ ली है और यह नजारा हमें वसंत पंचमी से देखने को मिलता है इसलिए वसंत पंचमी के दिन पीले रंग का महत्व है और इस पर्फ को रिशी पंचमी के नाम से जाना जाता है